हालगी में खत्रों का खिलाडी 14 को लेकर एक बड़ी अपडेट सामने आई थी बताया गया था कि आसिम रियास को शो से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है इसके पीछे आसिम रियास का गुसेल रवया सबसे बड़ी वज़ा बताया गया रिपोर्ट्स की माने तो शालिन भनोट और आसिम रियास का शूटिंग के टाइम पर भयांकर जगड़ा हुआ था जसके बाद आसिम रियास ने शालिन के साथ गाली कलोच की थी और बताया जा रहा है कि इसी के चलते आसिम रियास को शो से बाहर कर दिया गया था लेकिन अब जो लेटिस रिपोर्ट सामने आ रही है उसके बाद बताया जा रहा है कि आसिम रियाज वापस लोटाए है जी हाँ रिपोर्ट में ये दावा किया जा रहा है कि शो में आसिम रियाज को वापस बुला लिया गया है खत्रों के खिलारी के 14th सीजन की शूटिंग रोमानिया में चल रही है सबी कंटेस्टेंट्स के वहाँ पहुँचते ही खबरे सामने आई कि आसिम रियाज और होस्ट रोहित शीटी के बीच तीकी बहस हुई जिसके बाद उन्हें बाहा निकाल दिया गया है लेकिन थोड़ा टाइम के बाद रियल रीजन सामने आया जिसमें ये दावा किया गया कि जो जगड़ा हुआ है वो आसिम रियाज का रोहित शीटी के साथ नहीं बलकि शालिन भनौट के साथ हुआ ज्रस के बाद शो के मेकर्स ने आसिम रियाज को उसी टाइम पर बाहा न आनने के बाद आसिम ने काफी ड्रामा किया जिसकी भरपाई उन्हें शो से हादो कर चुकानी पड़ी लेकिन अफाइनली आसिम शो में वापस आ चुके हैं और इसी के साथ बताया जा रहा है कि आसिम रियाज फिर सी खत्रों का खिलारी में नज़र आएंगे वो भी भयंक कर स्टंट करते हुए आपको पता दे आसिम रियाज को लेकर ये खबरे तब सामने आई जब शो की कंटेस्टेंट आशिश महर उत्रा ने गुरूफ फोटो शेर की जिसमें आसिम भी नज़र आ रहे हैं और इसी के साथ अफवाहो और दावो पर विराम भी लग गया फिला तो आसिम रियास का जो जगड़ा हुआ है शाली नौर रोही शिटी के साथ इस पर क्या कहना चाहते हैं आप जो भी आपकी राय है हमारी कॉमेंट सेक्शन में आकर जरूर बताएं अगर आपने फिल्मी बीट को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए आप हम मतले इस पर कर लीजिए आपकी रिए्या था आप हमारी को अपने इस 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 पर दिया दो पुमेंट सेक्शन मेंट सेक्शन में अजह लीजिए आप जाप।